नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया ग्रांड रिपोर्ट और मैं हूँ आपके साथ मानीका श्री वास्तो भारत के जंबु काश्मिर राज में बन रहा दुनिया का सबसे उचा रेल्वे आर्प ब्रिस्क का निर्मान कारे पूरा होने की कगार पर है 2022 यानी इसी साल के आखिर तक यह पूल पूरे रेल यातायात के लिए चालू हो जाएगा चिनाब नदी पर बन रहे इस रेल्वे आर्प ब्रिस्की तल से उचाई 369 मीटर और लंबाई 1315 मीटर है बादलों के उपर आर्प के आतार का यह पूल किसी इंजिनेरिंग चमतकार से कम नहीं है इस रेल्वे आर्प ब्रिस्की खासित यह है कि इसकी उचाई फ्रांक की राजधानी पैरिस के एफिल टावर से 35 मीटर ज्यादा है इसके साथ ही चिनाव नदी पर बन रहे पुल की उचाई चीन में विपिन नदी पर बने डेबियू पुल की उचाई से भी ज्यादा है केंद्रे रेल मंत्री अश्विनी वैश्णव ने सुमवार को दुनिया के सबसे उचे रेल पुल चिनाव ब्रिज की तजवीर अपने अधिकार ट्वीटर हैंडल के जरीए शेयर की है केंद्रे मंत्री ने तजवीर को शेयर करते हुए लिखा कि बादलों के उपर दुनिया का सबसे उचा आर्क चिनाव ब्रिज दरासल तजवीरों में इस ब्रिज की उचाई इतनी है कि बादल भी उसके नीचे दिख रहे हैं वहीं भारतिय रेलवे ने साल 2021 के अप्रेल में ही पुल का अंतिम आर्प क्लोजर भुड़ा किया था दर असल पुल का मुख्य उद्देश कस्मीर घाटी के कनेक्टिविटी को बढ़ाना देना है वहीं इस पुल पर पट्रियों को इस तरीके से विशाया जाएगा कि क्रेल 100 किलोमेटर प्रती घंटा की गती से दोड़ सकेगी वहीं उमत्पुल श्रीलंका बारामुला रेल लिंग पर 111 किलोमीटर के सबसे मुश्कित सेक्षन को उत्तर रेलवे ने दिसमबर 2022 तक पूरा करने का लक्ष रखा है बता दें कि जल्द ही परट्रन इस पुल से यात्रा भी कर सकेंगे इस परियोजना में जिस तरह से इंडियन रेलवे की शांदार इंजिनरिंग नजर आ रही है यह इसलिए भी खास है कि क्योंकि चिनाब ब्रिज जहां पर बन रहा है उसके आसपास के पहाड़ों की जमीन काफी कच्छी है ऐसे में कच्छे पहाड़ों और चटानों की बीच इतने बड़े पुल का निर्मान करना अपने आप में ही एक मिसाल और चमतकार है वही जानकारी के मुताबित इस ब्रिज पर 15 डिग्री सेलसेल टंपरेचर का भी कोई असर नहीं पड़ेगा इसके अलावा यह ब्रिज 250 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक रफ्ता से चलने वाली हवाओं को भी आसानी से सहन कर सकेगा वही पुल को आतंगवादियों और दूसरे किसी भी तरह के हमले से बचाने के लिए कुछ पर्याप्त शुरक्षा व्यवस्था की गई है आपको बता देंगी ब्रिज के एक तरफ के पीलर की उचाई लगभक 111 मीटर है तो यह थी हमारी आज की कुछ खास ख़बर ऐसी तमाम ख़बरों के लिए देखते रहे हैं इंडिया ग्राउंड रिपोर्ट